नमस्कार, सुस्वागतम, welcome, अभिनंदन। मैं हूं Dr.y Rakhi। कैसे हैं आप लोग सब? आप लोगों के इतने सारे प्यार के लिए बहुत शुक्रिया, thank you so very much. और आप लोग, अ, मेरी वीडियोस को पसंद करते हैं, लाइक करते हैं, thank you, thank you, thank you, thank you so much. मैं आपसे ये कहना चाहूँगी, आप में से किसी ने मुझे आज का ये टॉपिक भेजा है तो मैं आपके लिए बना रही हूँ। विषय मेरे लिए भी थोड़ा अजीब था, लेकिन पहली बार सुना, लेकिन मुझे लगा हाँ इस विषय पर सोचना तो चाहिए। किसी ने आप में से मुझे व्हाट्सअप किया, राखी जी कुछ ऐसा बताइए जब घर की महिलाएं नेगेटिव हो जाएं, जैसे सास और बहू अक्सर नेगेटिव हो जाती है, लड़ती है, लेकिन वो आपस में नेगेटिव होते हैं, लेकिन कुछ घर ऐसे हैं जहाँ महिला खुद ही पूरा नेगेटिव हो जाती है। आपकी पत्नी आपका भाग्य सौभाग्य होती है, लेकिन इसका कतई ये मतलब नहीं होता कि उसकी जायज़ नाजायज़ हर बात मानी जाए। और कहीं पर भी ये बात भी नहीं लिखी कि हर वक्त पुरुष ही गलत होते हैं। कम से कम मैं तो ऐसा नहीं मानती। मैं मानती हूँ कि कुर्बानी का सबसे बड़ा जो सवाब मिला हुआ है वो औरतों को मिला हुआ है। औरतें कुर्बानी देती हैं, घर छोड़ कर आती हैं, लेकिन अपना खुद का लड़का, आपका खुद का इंसान, आपका खुद का पति, आपका खुद का भाई, बेटा, बच्चा, कोई भी कह लीजिए, पुरुष का मैं बता रही हूँ, पुरुष एक सही शब्द इस्तेमाल होगा यहाँ पे। आदमी जो कुर्बानी देता है अपने ही घर में रहकर वो पराया हो जाता है। लड़की तो पराया घर छोड़कर आती है, कहते हैं वो घर पराया, पराए घर से आई है और ये तो पराई है और पराए घर जा रही है। आज तक यही समझ में नहीं आया कि लड़की का अपना घर कौन सा है। ये तो हम बचपन से सुनते आ रहे हैं। लेकिन बेचारे पुरुष का क्या, बीवी के आने के बाद वो अपनी ही भाभी के लिए, अपनी ही बहन के लिए, अपने ही भाई के लिए पराया सा हो जाता है। सब कहते हैं पत्नी के आने के बाद बदल गया है, अचानक से वो एक सैंडविच बन जाता है। पत्नी की तरफ ले तो माँ गुस्सा, माँ की तरफ ले तो पत्नी गुस्सा, बेचारा आदमी बिल्कुल पीस कर रह जाता है। और उसके बाद दुर्भाग्य ऐसा कि बचपन से जब हमारा बच्चा रोता है तो हम अपने बेटे को ये समझाते हैं, तू क्या लड़की है, लड़कियों की तरह रो रहा है, यानी कि हाय तौबा इतनी है कि अब पुरुष रो भी नहीं सकता। ऐसे में बेचारे पुरुष क्या करें। तो आप में से एक ऐसे पुरुष ने मुझे बोला, जब घर की एक औरत, पत्नी, माँ, बेटी, भाभी, किसी भी रिश्ते को ले लीजिए, वो नेगेटिव हो जाए राखी जी तो क्या करें। ऐसी महिलाओं के लिए आज मैं आपको सबसे पहला रेमेडी बताऊंगी कि विरोध करें, हाँ में हाँ ना मिलाएं। आप में से बहुत सारे पुरुष हैं जो ये कहते हैं राखी जी हम तो चुप रहते हैं, हम चुप रहते हैं ना तो घर में कलेश नहीं रहता, ऑफिस ही से घर लेट जाता हूँ। ऐसे में आपके पति बाहर दोस्ती ढूंढना शुरू करते हैं, फिर ड्रिंक्स करते हैं, फिर उनकी ज़िंदगी में कोई औरत आ जाती है, फिर एक्स्ट्रा मैरिटल अफेयर हो जाते हैं। घूमकर मुझे दिल से बताइए, यहाँ पति कहाँ गलत हुआ? यहाँ गलत हुई पत्नी। आपकी पत्नी आपको अपने आप से एक्चुअली दूर करती है। हमेशा हर पत्नी ये चाहती है कि पति मुझे बैठकर सुने। 99.9% औरतें जब आपस में बैठी होंगी ना तो उनकी ये शिकायत होगी इन्होंने कभी मुझे प्यार ही नहीं किया, और उनके बच्चे होंगे पाँच पाँच, बिना प्यार के पांच बच्चे हो गए। तो सोचिए प्यार होता तो क्या होता और देश की जनसंख्या कहाँ जाती। देखिए मैं आपसे मजाक बिल्कुल भी नहीं कर रही हूँ, रिस्पेक्ट योर हस्बैंड। मैं आज उन्हीं महिलाओं से कहना चाह रही हूँ कि पुरुष पूरा दिन बाहर कमा कर आता है, चलिए आज का ज़माना अच्छा, महिलाएं भी कमाती हैं, लेकिन आप पूरा टाइम उसके साथ ऑफिस में क्या हुआ, बहुत सारी बातें पुरुष ऐसे अपनी ईगो की वजह से, अच्छा आज मुझे एक लेडी बॉस ने डांटा, आज मुझे मेरे बॉस ने डांटा, आज मेरी नौकरी चली गई, या आज मेरे कुलीग्स मेरा मजाक उड़ा रहे थे, आज मेरा खाने पर मजाक उड़ा, या आज मेरे कपड़ों के दाग पर दाग लगा हुआ था इस पर मजाक उड़ा। पुरुष कभी नहीं बता पाता क्योंकि उसको लगता है इससे मैं अपनी वाइफ के आगे गिर जाऊंगा, या वाइफ कभी इतनी अच्छी दोस्त बन ही नहीं पाती। अगर आपकी पत्नी इतनी अच्छी दोस्त है तो आप करोड़ों में, लाखों में बहुत खुशकिस्मत इंसान हैं। ऐसी पत्नी को सौ सौ बार सैल्यूट है, क्योंकि नाइन्टी नाइन, नाइन पॉइंट परसेंट पत्नियों का स्वभाव एक जैसा ही होता है। तो थोड़ा सा स्पेस दीजिए पति को, थोड़ा सा घर में आने के बाद टीवी देखने दीजिए उनके मुताबिक। पूरा दिन वो एक घनचक्कर की तरह ऑफिस में बॉस के आगे पीछे आगे पीछे, कुलीग्स के आगे पीछे, टारगेट पूरा करने के चक्कर में घूमते रहते हैं। तो जो इंसान पूरा दिन कमा कर ला रहा है, सबकी खुशियों का ध्यान रख रहा है, क्या उसे हक नहीं है आधा घंटा घर आकर अपनी मर्जी से टीवी देखने का? The whole day you can watch the TV. मैं बात कर रही हूँ हाउस वाइफ्स की। आप पूरा दिन टीवी देख सकती हैं, टीवी आज आपके फ़ोन पर है, आप फ़ोन पे देख सकती हैं। तो प्लीज़ रिस्पेक्ट योर हस्बैंड. उनके कपड़े निकले हुए हों, उनके लिए गर्म पानी हो, उनको आती उनकी मनपसंद भोजन हो, गरम गरम खाना दिया जाए, उन्हें कोई ताने ना दिया जाए। तुम्हारी माँ ऐसा कर रही थी, तुम्हारी जो है बहन ऐसा कर रही थी, तुम्हारी भाभी ऐसा कर रही थी। आप लोग लड़ेंगे और अगले दिन सुबह फिर नॉर्मल होकर एक अच्छी सी स्माइल देके चिड़ पिड़ कर एक ही किचन में घुस जाएंगे। पंजाबियों में एक कहावत है, सास बहू कितना भी लड़े फिर एक ही किचन में घुस दिया। तो फिर आप ऐसे में घर के पुरुषों को ये परेशानी क्यों देती हैं? जब आज आप पढ़ लिख गई हैं, समझदार हो गई हैं और अपने आप कमा रही हैं, तो घर की इस ये जो महाभारत वाली लड़ाई है, इससे भी पुरुष को निकाल कर बाहर रखिए। मैं तो कहती हूँ अगर आपके हस्बैंड बीच में इन्वॉल्व भी होना चाहे तो बोलो ये मेरा और मम्मी का प्रॉब्लम है, आप रहने दो, मैं देख लूँगी। आपकी सास जो बोलना चाहे बोलती हैं, बोलने दें। अगर आप भी वही बात कर रहे हैं तो आप ये एक बात सोचिए, इसमें सिर्फ पुरुष पिस जाता है। सो प्लीज़ पुरुषों को एक स्पेस दीजिए, उनके मन की बातों को समझिए, उनको स्पेशल फील कराइए। घर आने के बाद वो राजा महसूस करें, उनका मनपसंद खाना हो, ताने ना हो, उनकी हर चॉइस हो, वो आपसे प्यार का इजहार करें। इसके लिए प्यार का इजहार पहले आपको करना होगा। और एक औरत एक बच्चा पैदा करने के बाद या माँ बनने के बाद केवल माँ बन के रह जाती है, ये सच्चाई है। बीइंग ए औरत मैं जानती हूँ। अगर बच्चा रो रहा हो और हस्बैंड को खाना चाहिए तो कहेगी खुद ले लो, मेरा बच्चा रो रहा है। ये नेचुरल ह्यूमन बीइंग नेचर है। लेकिन आप अपने मांग के सिंदूर को केवल करवा चौथ तक ही सजाने के बारे में ना सोचें। हर रोज़ शाम को सज संवर कर रहें। ऐसा करने से आपके पति का सौभाग्य बढ़ता है। बड़ी सी बिंदी लगाने से आपके पति का सौभाग्य बढ़ता है, प्लस आप लोगों की अंडरस्टैंडिंग होती है। बहुत सारे पुरुष ऐसे हैं जो वो भी गलत होंगे, खाली स्त्रियां गलत नहीं हो सकती, लेकिन मैक्सिमम स्त्रियां गलत होती हैं। आज मैं आपको बताती हूँ, अगर घर में ऐसी कोई भी महिला है, चाहे वो माँ हो, चाहे बहन हो, चाहे बेटी हो, जो नेगेटिव हो चुकी है और घर के अंदर हर किसी के अंदर सिर्फ उसे नेगेटिविटी दिखती है या हर काम में वो अपने आप को घुसा देती है, अच्छा ये तो मुझे भी आता है, अच्छा ये तो मैंने किया था, मेरी तो तुम कभी तारीफ नहीं करते, उसकी तो तुम तारीफ करते हो, तमाम तरह की अगर ऐसी बातें करने वाली एक भी महिला आपके घर में है तो आपका घर नर्क है। ये तो खैर वो पुरुष ही जानता है जिस पर ये बातें बीत रही होती हैं।
ऐसी महिला को तुरंत चांदी धारण करवाएं, बिना बोले उसे गिफ्ट में चांदी की पायल दें, चांदी के कंगन दें और चांदी की चेन दें। जितना चांदी पहनेंगे या चांदी के बर्तनों में खाना खाएंगी, मैडम का गुस्सा उतना कम होगा, मैडम उतनी ठंडी रहेंगी। पुराने ज़माने में तो जब किसी को गुस्सा आता तो चांदी की भस्म तक खिला दी जाती थी, जो बाज़ार में वैद्यों के पास आज भी मिलती। लेकिन लेकिन प्लीज़ मेरे कहने पे किसी को चांदी की भस्म ना खिलाएं, डॉक्टर की सलाह लें, इससे आपकी तबीयत भी ख़राब हो सकती है, क्योंकि उस ज़माने में और इस ज़माने में ज़मीन और आसमान का फ़र्क है। इस बात का ध्यान रखें। वैसे चांदी की भस्म खाने से गुस्सा कम होता है, ये बिल्कुल यथार्थ और सच है। ऐसे घर में जहाँ महिला कलेशी हो, लड़ाकी हो, लड़ाकू हो और हर चीज़ में नेगेटिविटी दिखती हो, उस घर में कम से कम दो नीम के पौधे ज़रूर होने चाहिए। पहले तो वहाँ नीम नहीं पनपेगा और पनप जाए तो बहुत अच्छा, क्योंकि एक जगह पर एक ही कड़वी चीज़ रह सकती है। तो आप कड़वा नीम अपने घर में ज़रूर लगाएं, कम से कम दो पौधे। वो पनपेगा नहीं, वो मुरझा जाएगा, फिर उसे दोबारा लगाएं। इससे भी आपके घर का माहौल बहुत अच्छा होगा। पहले आपके हमारे सबके भारतवर्ष के आंगन में ना बड़े प्यारे प्यारे नीम के पौधे हुआ करते थे, सारे पड़ोसी वहाँ बैठकर धूप सेकते थे, मूंगफली खाते थे। क्या ज़माना था। हम लोगों ने जो देखा है ना, वो आने वाली जनरेशन कभी नहीं देख पाएगी। अब तो बस हम कमरों में सिमट कर और उससे भी ज़्यादा अपने फ़ोन में सिमट कर रह गए हैं। वो खुला आकाश, वो पड़ोसी, वो बहन चुगली करें, वो बातें, जो भी था मज़ेदार था। सीरियसली मन की फ्रस्ट्रेशन बाहर निकल जाती थी, जो अब हम नहीं निकाल पाते। ऐसे में हमें एस्ट्रोलॉजर्स, डॉक्टर्स और ऐसे लोग चाहिए जहां हम जाके मन की बात बोल सकें। ये पहले नहीं होता था, पड़ोस के पास ही पड़ोस का बच्चा पल जाता था। ना अब ऐसा माहौल है, ना अब ऐसा टाइम है। घर के अंदर नीम का पौधा अगर ना लगा पाए, क्योंकि मुझे पता है आप विदेश में रहते हैं या फॉरेन में रहते हैं, इंडिविजुअल हाउसेज में रहते हैं तो तो लगा सकते हैं, लेकिन अगर आप सोसाइटीज़ में रहते हैं तो नहीं लगा पाएंगे। तो ऐसे में नीम का तेल बाज़ार में आता है, कपूर लैंप में नीम का तेल जलाइए। अगर कपूर लैंप भी अवेलेबल नहीं है तो दीपक में घर में नीम का तेल जलाना शुरू कीजिए, इससे भी घर की नेगेटिविटी दूर होगी। नीम की पत्तियों से ऐसे व्यक्ति को नहाना चाहिए जो बहुत नेगेटिव है। अब आप उसे कहेंगे तो पूछेगा भाई मुझे क्यों कह रहे हो आप नहाने के लिए, तो भी भैया एक प्रश्न चिन्ह है। ऐसे में नीम की कुछ पत्तियां लाकर अपने बेडरूम में रख दीजिए। अगर महिला बहुत नेगेटिव है तो तुरंत नीम की पत्तियां सूखनी शुरू हो जाएंगी, अदरवाइज नीम की पत्तियों को सूखने में दो या तीन दिन लगते हैं। बदलते रहिए, लाते रहिए, बदलते रहिए, लाते रहिए, इससे भी फ़ायदा होगा। अब देखिए मैं विदेश के लिए भी बता रही हूँ ये सारे उपाय। तो आप चाहें तो नीम की पत्तियां तो आप ऑनलाइन भी मंगवा सकते हैं, नीम का तेल भी आप ऑनलाइन मंगा सकते हैं, तो आप फॉरेन में हैं तो भी ऐसा कीजिए। सबसे बड़ी बात, ऐसी औरतों का विरोध कीजिए। शांति के चक्कर में लड़ाई होगी, मेरे पीछे पड़ जाएगी, चुप मत रहिए, उनको उनकी गलतियां बताइए। अगर आप बोल कर नहीं बता सकते तो व्हाट्सएप पे, एसएमएस में या ख़त में लिखकर ज़रूर बताएं कि ये ये चीज़ें आप गलत कर रहे हो। ऐसी औरतों को गोमूत्र से नहाना चाहिए। अब आप उनको नहीं कह सकते गोमूत्र से नहाने के लिए, क्योंकि वो तो आपसे लड़ेंगी। तो ऐसे में घर में गोमूत्र छिड़कना शुरू कर दीजिए। अगर आप विदेश में हैं तो भी गोमूत्र आपको ऑनलाइन मिल जाएगा। पतंजलि का गोमूत्र मंगवा लीजिए, असली नहीं भी है तो वो भी असली के बराबर ही है, तो भी आपको इससे काफ़ी फ़ायदा होगा। गोमूत्र पिलाना भी ऐसी महिलाओं को अच्छा रहेगा जो बहुत ज़्यादा नेगेटिव है और घर में लड़ाई का माहौल करती है। वो आपकी सास भी हो सकती है, आपकी बहू भी हो सकती है, आप खुद भी हो सकती हैं। इस बात पर ज़रूर ध्यान दें।
आपको हमेशा गोमूत्र छोटी सी डब्बी के अंदर अपने पर्स में भी कैरी करना चाहिए। जब बहुत ज़्यादा गुस्सा आए या लगे कि अब घर में बहुत चीज़ें होने वाली हैं तो तुरंत निकाल कर थोड़ा सा गोमूत्र अपने ऊपर छिड़क लीजिए, नेगेटिविटी दूर हो जाएगी, घर में कलेश दूर होगा। आपको क्या करना चाहिए कि पान के पत्ते पर श्री राम लिखकर चंदन से शिवलिंग पर हर सोमवार को ऐसी महिला को कहना चाहिए कि चढ़ाएं। अब आप कहेंगे कैसे कहें, आपकी नंद है, आपकी भाभी है, आपकी सास है, मैं आपको क्लियरली बोल रही हूँ, बिना डरे उन्हें ये उपाय करने के लिए कहिए कि मम्मा आप ये उपाय करो, बहन तुम ये उपाय करो, या वाइफ है तो वाइफ से कहिए, ताकि एक की गलती की सज़ा घर में सबको ना मिले। जी हाँ, आपने एक पान का पत्ता लिया, उस पर चंदन से राम लिखा और शिवलिंग पर हर सोमवार को चढ़ाना शुरू कर दिया। इससे भी आप बच सकते हैं। ऐसी महिला जो रो कर, ड्रामा कर कर, निंदा कर कर, हर टाइम एक सीरियल वाली बहू बनकर या सीरियल वाली सास बनकर घर में तमाशा करे, स्टॉप हर there only. उसको वहीं रोको, उसके ड्रामे को, उसकी निंदा करो, उसको बोलो कि बंद करो ये सब कुछ, और I can understand, मुझे सब दिखता है। एक बार सच बोलना पड़ता है पर मुंह पर बोलना पड़ता है, थोड़ी सी ताकत और हिम्मत चाहिए होती है, लेकिन बोल दीजिए। मैं सीरियसली बोल रही हूँ, आपके लिए बहुत फ़ायदेमंद रहेगा। ऐसी महिलाओं को काले कपड़े पहनने से बचाइए, उन्हें मना कीजिए कि काली काले कपड़ों से और नीले कपड़ों से वो थोड़ा दूर रहे, वरना नेगेटिविटी उनमें और भी ज़्यादा आएगी। घर में भगवान ना करे लेकिन आस पड़ोस में घर में कहीं पर भी किसी की मृत्यु हो जाए तो गरुण का पाठ होता है। गरुण जो हम आपको वो जो पाठ करते हैं ना, गरुण पुराण का पाठ, वो गरुण पुराण का पाठ उस महिला को ज़रूर सुनाइए। उस पाठ के अंदर अगर दिल से गरुण पुराण का पाठ कोई भी एक व्यक्ति सुन ले तो वो ज़िंदगी में पाप नहीं कर सकता। लेकिन ये दुर्भाग्य की बात कह लीजिए या सौभाग्य की, मुझे नहीं पता, गरुण पुराण का पाठ कभी भी किसी की मृत्यु की जब तक ना हो, जब तक नहीं पढ़ा जा सकता। तो जब किसी की मृत्यु होती है तो वो तेरह दिन तक पाठ पंडित आते हैं, पढ़ते हैं, उसके बारे में बताते हैं। जब आप उसमें पढ़ोगे ना, जब आप सुनोगे ना कि कितनी चीज़ें हैं, मैं कह रही हूँ स्वभाव ही बदल जाएगा आपका, गुस्सा छूमंतर हो जाएगा, डर लगने लगेगा, घबराहट होगी और समझ में आएगा कि हमें ये चीज़ें नहीं करनी चाहिए। तो ये सब मैंने उपाय उन लोगों के लिए बताए जिनके घर में एक ऐसी महिला है जो कलेशी है, लड़ाकू है, झड़ाकू है। और अगर आपके घर में कोई ऐसा पुरुष भी है तो भी ये सारी चीज़ें एप्लीकेबल है। आप इंडिया में हैं तो भी आप ये सब चीज़ें कर सकते हैं, अगर आप विदेश में हैं तो भी आप ये सब चीज़ें कर सकते हैं। प्लीज़ इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा, बहुत ज़्यादा शेयर कीजिए ताकि शायद किसी का घर बस जाए, शायद किसी के घर से कलेश दूर हो जाए, हम भला कर सके किसी का। इस वीडियो को लाइक कीजिए और डिसलाइक कीजिए, ये आपकी मर्ज़ी, मैं आप पर छोड़ती हूँ। लेकिन यकीन मानिए ज़िंदगी ना मिलेगी दोबारा, बहुत छोटी ज़िंदगी है। जहाँ पर दोस्ती से काम कर सक, चल सकता है, बन सकता है, वहाँ पर दुश्मन क्यों बनाने, क्यों नंद की हमेशा बुराई देखनी है, क्यों सास में हमेशा कमी देखनी है, क्यों सामने वाला जैसा होता है हम वैसे हो जाते हैं? क्यों हम अपने प्यार से उसे बदल नहीं सकते? क्यों हम फिल्मी एंड नहीं कर सकते अपनी ज़िंदगी का? जैसे पिक्चरों में सब कुछ तीन घंटे में सही हो जाता है, हम भी सही कर सकते हैं। मज़े की बात यह है, जितने भी फिल्म स्टार हैं ना, हम उनके सब बनना चाहते हैं, पहनना चाहते हैं, खाना चाहते हैं, लेकिन वो अपनी पिक्चरों में हमारे आम लोगों की जैसी ज़िंदगी का किरदार निभाते हैं। कभी शर्मा बनकर, कभी वर्मा बनकर, कभी राम बनकर, कभी मोहन बनकर, कभी सब्जी वाला बनकर, तो कभी पुलिस वाला बनकर। कितनी अजीब बात है, हम उनके पीछे भाग रहे हैं और वो हमारे पीछे भाग रहे हैं। ध्यान रखिए अपना। जय माता दी।
Hi, I am Dr.y Rakhi. कैसे हैं आप लोग? स्वागत है आपका। Happy Valentine Day in advance. Valentine Day पे मैं लेकर आई हूँ आपके लिए एक बहुत अच्छा ऑफर। आपको बनानी है वीडियो। आपका वैलेंटाइन कोई भी हो सकता है, आपके पापा, आपकी मम्मी, आपकी गर्लफ्रेंड या आपकी वाइफ या आपकी एक्स, कोई भी, इवन मैं भी हो सकती हूँ। अगर आपको मेरा ये चैनल पसंद है या आपको इस वीडियोस में कुछ अच्छा लगता है या मुझ में कुछ अच्छा लगता है या किसी भी अंकल आंटी को ऐसा लगता है कि मैं Dr.y Rakhi आपकी वैलेंटाइन बन सकती हूँ, किसी बच्चे को ऐसा लगता है, तो प्लीज़ आप छोटी छोटी कम से कम एक मिनट की वीडियो बनाकर हमें भेजिए। हम अपने यूट्यूब चैनल पर आपकी वीडियोस चलाएंगे। आपके लव वर्ड्स को आप इस चैनल के बारे में बताइए, आपके लव, आप जो लव प्यार की जो तोता तोती हैं, हम आपकी वीडियोस चलाएंगे और शेयर करेंगे। किसी को आप प्यार के लिए प्रपोज करना चाहते हैं मेरे चैनल पे, तो अपनी छोटी छोटी वीडियोस बनाकर हमें भेजिए ताकि हम आपकी इन वीडियोस को बिल्कुल ठीक अपने साथ इस साइड चलाएं और लोगों को बता पाए आप कि आप किसे करते हैं कितना प्यार। And please tell me something about myself also. मेरे वीडियो और मेरे बारे में भी ज़रूर कुछ बताइएगा, अच्छा बुरा वो आपकी चॉइस है। आपकी वीडियो का रहेगा इंतज़ार, लेकिन सिर्फ इन तीन नंबरों पर, इन तीन नंबरों पर जो नीचे दिख रहे हैं, इसके सिवा मेरा कोई और नंबर नहीं है। इन्हों, इन्हीं तीनों नंबरों पर आप अपनी वीडियोस जल्दी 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 शेयर करना शुरू कीजिए, क्योंकि वैलेंटाइन पूरे फरवरी के महीने पर आप दिखने वाले हैं एग्जैक्टली यहाँ।
आप लोगों से मेरे हाथ जोड़कर गुजारिश है कि आपको इस वक्त मेरे यूट्यूब चैनल पर जो नंबर दिखाई दे रहे हैं, इन तीन नंबरों के सिवा किसी नंबर पर कॉल ना करें, पहली बात। लेकिन कॉल करने का दोस्तों एक समय होता है। आप लोग रात को चार बजे, दो बजे, तीन बजे किसी भी टाइम कॉल करते हैं, एक ऑफिस टाइम होता है। अगर आपको इन तीन नंबरों पर कॉल करना है तो आप इन तीन नंबरों पर सुबह नौ बजे से लेकर रात के नौ बजे तक कॉल करें। प्लीज़ नौ बजे के बाद कॉल ना करें। और इस कार्यक्रम के बाद इस यूट्यूब चैनल पर आपकी मेरी बात बिना अपॉइंटमेंट, मेरी बिना फीस दिए नहीं हो सकती, क्योंकि आप लोग कॉल कर कर सिर्फ इतना बोलते हैं कि राखी जी से बात करनी है, दूसरी तरफ से बंदा आपसे कहता है कि अपॉइंटमेंट लेनी होगी, फिर आप कहते हैं चाहिए तो हमें पता ही नहीं था। तो प्लीज़ आप समझिए, बिना अपॉइंटमेंट के आपकी मेरी बात नहीं होगी। प्लीज़ अपॉइंटमेंट लेकर बात कीजिए। मैं राखी आपको इतना बताना चाहती हूँ कि मेरे ये तीन नंबर हैं। बहुत सारे यूट्यूब चैनल्स चल रहे हैं जिस पे अलग-अलग नंबर हैं। आप लोगों के साथ किसी तरह का धोखा ना हो इसलिए मैं आपको नंबर बता रही हूँ। Nine eight one zero seven zero double nine five eight ये एक नंबर है। Nine six four three four seven zero five one two ये एक नंबर है। Nine eight one one zero four seven three nine eight ये एक नंबर है। अगर इन तीनों नंबरों के सिवा आपके पास किसी और नंबर से कॉल आता है, किसी लैंडलाइन से कॉल आता है, तो वो एटलीस्ट मेरे नंबर नहीं है। तो प्लीज़ आप किसी गलत हाथ में ना जाएं, अपने पैसे बर्बाद ना करें, किसी झूठी राखी से अपॉइंटमेंट ना लें। सोच समझ कर विवेक से आप इन्हीं नंबरों पर बात करें और अपॉइंटमेंट लें। तो please do a video call.